नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही यूट्यूब चैनल GO vlogs पे। एक सुंदर हथेली हमारे पास है और सबसे पहले अगर हम हथेली को साधारण रूप से देखने की कोशिश करते हैं और आप साधारण से साधारण तरीके से इसे देखते हैं तो इसकी आकृति पे हमारा ध्यान जाता है। और हथेली की आकृति यहाँ पे एक आयताकार आकृति दिखाई दे रही है और जब भी आयताकार हथेली हमारी होती है <clears throat> तो कहीं ना कहीं करियर के मामले में ऐसे व्यक्तियों का बोलने से ज़्यादा काम चलता है, शारीरिक मेहनत ऐसे व्यक्ति कम करते हैं और दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व ऐसे लोगों का होता है। अब व्यक्तित्व की जब बात आती है तो स्वभाव की जब बात आती है तो यहाँ पे एक चीज़ पे हमारा ध्यान और जाता हुआ दिखाई दे रहा है। आप देखोगे आपकी जो हृदय की लकीर है, आपकी जो मस्तिष्क की लकीर है, वो जहाँ से उनका उद्गम हो रहा है, जहाँ से वो शुरू हो रही है, ये जो स्थान है, इनके बीच में अच्छा खासा गैप यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अमूमन अगर आप सही दृष्टि से देखें तो जीवन रेखा इस तरह से जाती है और मस्तिष्क रेखा इस तरह से जाती है, गैप नहीं मिलता है ज़्यादा हथेलियों में। लेकिन आपकी हथेली में जीवन की रेखा इस तरह से जारी है, मस्तिष्क की रेखा इस तरह से जाती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है और इनके बीच में गैप दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है आप स्वतंत्र विचारधारा के व्यक्ति हैं, अपने मन की करने वाला व्यक्तित्व आपका है, अपने स्वयं के निर्णयों पे चलने वाला व्यक्तित्व आपका है। किसी के अंडर में, किसी के कंट्रोल में ज़्यादा काम नहीं कर सकते हैं, लेकिन मैनेजमेंट की क्षमता बहुत अच्छी यहाँ पे दिखाई दे रही है। पुराने ढर्रे पे चलने वाला व्यक्तित्व आपका नहीं है, नई आइडियाज पे काम करने वाला व्यक्तित्व है, मैनेजमेंट की क्षमता अच्छी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाने वाला व्यक्तित्व आपका है, लेकिन स्वतंत्र विचारधारा का व्यक्तित्व यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एक चीज और साधारण तरीके से दिख रही है, अगर आप देखें तो फिर हम जो है हथेली का विश्लेषण करते हैं। आप देखोगे आपका विशेषकर इस क्षेत्र में हथेली के इस क्षेत्र में बहुत बारीक बारीक रेखाएँ एक दूसरे को काटती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है और जगह जगह यहाँ पे दिखाई दे रही है। अगर ऐसी रेखाएँ आपकी हथेली में हो, सूक्ष्म रेखाएँ हों, बहुत ज़्यादा रेखाएँ हों और ग्रहों में अपना असर डाल रही हो, ग्रहों को दूषित कर रही हो, तो इनका बहुत ज़्यादा प्रभाव व्यक्ति के जीवन पर पड़ता है। ऐसे में ये वर्तमान समय को दिखाती है कि व्यक्ति का जो वर्तमान समय है उसमें व्यक्ति को संघर्ष का सामना करना पड़ रहा है, मानसिक तनाव व्यक्ति को झेलना पड़ रहा है और आर्थिक और पारिवारिक मामले में कहीं न कहीं अड़चनों का भी सामना करना पड़ रहा है। इस बात का द्योतक यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसका मैं बड़ा सुंदर उपाय दूँगा, विधिवत तरीके से लिख करके दूँगा। आप उन उपायों को विधिवत तरीके से ही करने की कोशिश करेंगे तो बहुत अच्छा फायदा आपको होगा। अब यहाँ पे पूरी हथेली का एक एक चीज देख करके सरल तरीके से उसका विश्लेषण करने की कोशिश करते हैं। देखिएगा, देखिए मैंने पहले की वीडियो में भी बताई है और इस वीडियो में भी ज़रूर बताऊंगा। जो हमारी ये इंडेक्स फिंगर है, इसके नीचे वाला जो ये भाग है, इसको जुपिटर का माउंट कहते हैं। ये आचार्य बृहस्पति जी हैं, देवताओं के गुरु हैं और हमारी हथेली में बैठने वाले दो आचार्यों में से एक आचार्य हैं और प्रथम आचार्य इन्हीं को माना जाता है। इनका पुष्ट और सुंदर होना हथेली में बहुत जरूरी होता है। और दूसरा ये अंगूठा है और इसके नीचे का जो ये भाग है इसको वीनस का माउंट कहते हैं। ये शुक्र का पर्वत है, ये शुक्राचार्य जी हैं, ये दैत्यों के गुरु हैं और हमारे जीवन में लग्जरी लाइफ की ओर यही ले जाते हैं और इनका भी पुष्ट और सुंदर होना बहुत जरूरी है आपके व्यक्तित्व के लिए। दो आचार्य बैठते हैं हमारी हथेली में, दोनों के बारे में मैंने आपको बता दिया है। देखिएगा, ये जो जुपिटर माउंट वाली उंगली है जिसे हम इंडेक्स फिंगर कहते हैं अंग्रेजी में और तर्जनी उंगली कहते हैं संस्कृत में, ये झुक रही है मिडिल फिंगर की ओर। मिडिल फिंगर इसको अंग्रेजी में कहते हैं, मध्यमा इसको संस्कृत में कहते हैं और इसका जड़ वाला जो भाग होता है इसको शनि पर्वत कहते हैं। और जब आपकी इंडेक्स फिंगर जैसे आपकी झुक रही है, मध्यमा की तरफ झुकाई, झुकती हुई दिखाई दे रही है। जब ये झुकती है तो निश्चित ही आपके अंदर धार्मिक भावनाओं को जन्म देती है। आपके बारे में ये बताती है कि आप कहीं ना कहीं ईश्वर में विश्वास करने वाला व्यक्तित्व आपका है, ईश्वर में आप आस्था रखते हैं। लेकिन यहाँ पे मिडिल फिंगर किसी की तरफ नहीं झुक रही है ज़्यादा और सीधी खड़ी है। इसका मतलब है कर्म करने वाले व्यक्ति हैं। और जीवन का जो सिंपल फॉर्मूला है कि जब हम कर्म करेंगे तभी किसी चीज़ को पा सकते हैं। कायरता आपके अंदर नहीं दिखाई दे रही है। यहाँ पे जो रिंग फिंगर है आपकी, इसको हम संस्कृत में कहते हैं अनामिका और अंग्रेजी में कहते हैं रिंग फिंगर। रिंग फिंगर इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें रिंग पहनी जाती है, अंगूठी पहनी जाती है। ये यहाँ पे मुड़ती हुई दिखाई दे रही है और किसकी तरफ मुड़ रही है, ये झुक रही है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। और जब ये अनामिका, जिसे हम रिंग फिंगर कहते हैं, मिडिल फिंगर की ओर झुकती है तो व्यक्ति के अंदर फेम पाने की, नेम पाने की और धन पाने की इच्छा प्रबल रूप ले लेती है। निश्चित तौर पे आपके अंदर भी ये चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। अगर हम यहाँ पे देखें तो ये आपकी अगर बुद्ध की उंगली है, इसे कनिष्ठा कहा जा रहा है। ये हल्के रूप में कहीं ना कहीं जो है रिंग फिंगर की तरफ ढलती हुई दिखाई दे रही है। इसका मतलब होता है दुनिया के तरह ही आप भी सोच रहे हैं, धन पाने की इच्छा प्रबल होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब एक चीज देखिएगा, ये जो उंगली है ये सूर्य के पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही है, तो कहीं ना कहीं मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रखरखाव में या अपनी बात को प्रभावशाली ढंग से रखने में थोड़ी सी माहिरता की कमी दिखाई दे रही है। अब सरल रूप से थोड़ा सा और समझिएगा, बिल्कुल सरल रूप से। इंडेक्स फिंगर, जिसे बृहस्पति की फिंगर कहते हैं, उंगली कहते हैं, ये ढल रही बीच की उंगली की तरफ। जिसे अनामिका कहते हैं, सूर्य की उंगली कह रही, ये ढल रही बीच की तरफ। जिसे हम कनिष्ठा कहते हैं, बुद्ध की उंगली, ये ढल रही है मध्यमा की तरफ। मतलब सभी उंगलियों का जो झुकाव है बीच की उंगली की तरफ यहाँ पे दिखाई दे रही है। और जब सभी उंगलियां जो है बीच की उंगली की तरफ ढलती है ना, तो बीच की उंगली मैंने बताया था शनि की उंगली है, तो शनि के नेगेटिव गुणों में वृद्धि होती है और जब शनि के नेगेटिव गुणों में वृद्धि ये करती हैं तो व्यक्ति के जीवन पर इसका नेगेटिव प्रभाव पड़ता है। ऐसे में व्यक्ति कई बार दुखी होता है या जीवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में ऐसे लोगों को कमी देखने को मिलती है और ये आपके अंदर भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब उंगलियाँ हमने समझ ली हैं, अब हम चलते हैं आपके अंगूठे की तरफ। थोड़ा सरल तरीके से समझने की कोशिश करें। देखिएगा आपका अंगूठा छोटा है लेकिन पीछे की तरफ सीधा मुड़ा हुआ है और साथ में जो इसका जड़ वाला भाग है जिसे शुक्र का पर्वत कहते हैं, ये यहाँ पे उभार लिए हुए दिखाई दे रहा है। निश्चित रूप से शुक्र प्रधान व्यक्तित्व आपका यहाँ पे दिख रहा है और जब किसी भी व्यक्ति का शुक्र प्रधान व्यक्तित्व रहता है तो ऐसे व्यक्ति लग्जरियस जीवन जीने की चाह ज्यादा रखते हैं। जीवन में निश्चित तौर पे ऐसे व्यक्ति भौतिक सुख सुविधाएँ प्राप्त करते हैं। ग्रहों की अच्छी स्थिति आने पर आपके अंदर भी यही चीजें समाहित होंगी, इस बात का ये द्योतक दिखाई दे रहा है। दूसरी बात अगर हम देखें तो यहाँ पे जो अंगूठे का पहला पोरवा है, लंबा भी है, नुकीला भी है। और जब ये पहला पोरवा लंबा और नुकीला होता है ना, तो ये दर्शाता है कि आपके अंदर इच्छा शक्तियाँ बहुत ज़्यादा है और ये अच्छा भी है। जब व्यक्ति के अंदर इच्छा शक्तियाँ अच्छी रहती हैं तो ऐसा व्यक्ति उन इच्छाओं की पूर्ति के लिए निरंतर कर्म करता रहता है और यही मनुष्य का प्रथम कर्तव्य भी है। दूसरी अगर देखें, सेकंड पोरवा भी अच्छा खासा लंबा दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है अपनी बात को लॉजिकल तरीके से रखने की कोशिश भरपूर की जाती है आपकी तरफ से और कई बार रख पाने में, दूसरों को समझा पाने में भी सफल होते हैं। दोनों पोरवों के बीच में एक शानदार योग की आकृति बनती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है और इसे अच्छा माना जाता है। थोड़ा सा भावुक किस्म का व्यक्तित्व भी आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। विशेषकर आपका चंद्रमा भी अच्छा है, यहाँ पे गद्दीनुमा है लगभग, तो इमोशनल व्यक्तित्व, नाजुक हृदय का व्यक्तित्व यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरा अगर बात करें, ये चीज बता रही है, साथ में भाग्य रेखा भी इस तरह से है, चंद्रमा से निकल रही है, तो आपको अपनी कमाई हुई पैसों से अपने घर का सुख प्राप्त अपने जीवन काल में होगा, इस बात का भी ये द्योतक यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
उंगलियाँ देख ली हैं, अंगूठा देख लिया है, अब चलते हैं हम आपके लकीरों के ऊपर। देखिएगा, जो आपकी हृदय की रेखा है, ये यहाँ से निकल करके और इस तरह से जा रही है। और ये कहाँ पहुँच रही है? मैंने कहा था ये तर्जनी है, इसका जड़ वाला जो भाग है ये बृहस्पति है, जुपिटर का माउंट। ये मध्यमा है और इसका जड़ वाला भाग ये शनि है। तो आपकी हृदय रेखा इन दोनों पर्वतों के बीच में जा रही है। और जब ये रेखा दोनों पर्वतों के बीच में जाती है तो इन दोनों का गुण इसमें आते हैं। और जब इन दोनों का प्रभाव इस पे पड़ता है तो निश्चित रूप से ऐसे लोग अपने जीवन काल में बड़े महत्वाकांक्षी होते हैं, जो आप भी हैं। आपकी सोच हमेशा ही विशेषतर वर्तमान में तो देखा जाए, बहुत आगे बढ़ने की होती हुई दिखाई दे रही है। इस रेखा पर गुरु का प्रभाव पड़ने के कारण आपकी जो इच्छा है, एक टॉप लेवल तक, एक सर्वश्रेष्ठतम स्तर तक पहुँचने की होती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन वहीं शनि का भी प्रभाव पड़ रहा है, जिसके प्रभाव के चलते आगे बढ़ने के लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े, कैसा भी जो है हथकंडा अपनाना पड़े, लेकिन जो भी हो सकेगा आप जरूर करेंगे। यहाँ पे एक बात गौर करने लायक है, बड़े ध्यान से देखिएगा। इस हृदय रेखा, जो ये हृदय रेखा है आपकी, इसकी एक ब्रांच यहाँ से निकल करके और जुपिटर माउंट से जो है युक्ति बना रही है। थोड़ा सा इसका परिणाम अलग हो जाता है। अब यहाँ पे ज्यादा गुण किसके आ रहे हैं? जुपिटर माउंट के, मानी बृहस्पति। अब बृहस्पति जी कौन है? देवताओं के गुरु। गुरु का मतलब होता है सबसे बड़ा, जो ज्ञान देता है, जो रास्ता देता है, जो प्रतिष्ठा और सम्मान देता है। इस पे क्या जा रहा है? हृदय रेखा की ब्रांच जारी है। इसका मतलब है कि आपका जो व्यक्तित्व है केवल अपने स्वार्थ के लिए नहीं सोचने वाला व्यक्तित्व है, सबके लिए सोचने वाला व्यक्तित्व है। अपने क्षेत्र में विद्वता हासिल है, बुद्धिमान है, तेजस्वी भी है, हृदय से प्रेम करने वाला व्यक्तित्व आपका है, जो आपसे मन से जुड़ जाता है, अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व आपका है, लेकिन स्वाभिमानी है। और स्वाभिमान में कई बार ईगो प्रॉब्लम भी आ जाती है, लेकिन निर्मल हृदय का व्यक्तित्व आपका है। निश्चित रूप से ग्रहों के अनुकूल होने पर, चाहे जिस भी प्रकार से हो, चाहे व्यापार करके हो, नौकरी करके हो, कोई और भी काम करके हो, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करेंगे, ये निश्चित तौर पे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब इसको थोड़ा दूसरे रूप में देखिएगा। यहाँ पे हृदय रेखा पे एक भी का आकार बन रहा है, ये देख रहे हैं ना आप, एक ब्रांच ये जा रही है, एक ब्रांच ये जा रही है, और ये दो ब्रांचों में विभक्त हो रहा है, मानी एक भी का आकार बन रहा है, और इसे विष्णु का चिन्ह कहते हैं, विष्णु तिलक इसे कहा जाता है। और जिस भी व्यक्ति की हथेली में विष्णु का तिलक होता है, कहते हैं कि उसके ऊपर साक्षात भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा होती है। और देखिएगा, यदि ऐसे विशेष चिन्ह वाला जातक, चाहे वो स्त्री हो पुरुष हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब इस लाइन को ध्यान से सुने, बड़े गौर से सुनिएगा। अगर ऐसा विशेष साइन वाला व्यक्ति अच्छे कार्य करते हैं और अच्छी राह पर चलते हैं, तो ऐसे लोगों को किसी भी काम में अवश्य सफलता मिलती है, चाहे वो कोई भी काम करे। और ऐसे लोगों को हराना इनकी जो विरोधी है ना, इनके लिए संभव नहीं होता है। इसके अलावा ये जातक समाज में खूब लोकप्रियता और सम्मान भी पाते हैं। और देखिएगा, जिसकी भी हथेली में ये विष्णु का चिन्ह होता है, वो जातक स्त्री हो पुरुष हो, ऐसे लोगों को अत्यंत भाग्यशाली माना जाता है। लेकिन एक सावधानी भी बहुत जरूरी है। ऐसे लोग अच्छे कार्य नहीं करते हैं, मान लो किसी भी कारणवश अपने स्वार्थ के लिए धन कमाने की सोचते हैं और किसी अलग तरीके से जो समाज के लिए अच्छा ना हो धन कमाते हैं, केवल अपने स्वार्थ को ध्यान में रखकर गलत रास्ते से धन कमाते हैं, तो ऐसे लोग रसातल की ओर जाते हैं और उनका कोई भी उपाय हो, कोई भी भगवान हो या कोई भी बहुत बड़ा जो है तांत्रिक पांत्रिक और ज्योतिषाचार्य हो, भला नहीं कर सकता है, इनको नहीं उबार सकता है। तो मैं कोशिश की है कि हृदय रेखा को आपको ढंग से समझा लूं। अब यहाँ पे एक रेखा और दिखाई दे रही है, आप देखोगे यहाँ पे मस्तिष्क रेखा आपकी बहुत बड़ी दिख रही है और गुरु बृहस्पति का जो है इस पे प्रभाव पड़ रहा है। देखो, माइंड लाइन का मतलब होता है आपका ब्रेन, और जब मस्तिष्क रेखा पे गुरु का प्रभाव पड़ता है तो निश्चित रूप से व्यक्ति जो भी कार्य करता है बड़ी सोच समझकर करने की कोशिश करता है, बुद्धिमत्ता से करने की कोशिश करता है और अपने क्षेत्र में अच्छी खासी नॉलेज रखने वाला व्यक्तित्व तो ऐसे लोगों का होता है। सीधी है, लंबी है, बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है और ऐसे लोग सफल अपने जीवन में निश्चित होते हैं।
दूसरी अगर हम यहाँ पे बात करें, आपकी जो जीवन की रेखा है ये इस तरह से निकलती हुई और सीधे पीछे की ओर जा रही है। धनुषाकार जीवन रेखा है, अच्छा माना जाता है। जीवन में थोड़ा संघर्ष ग्रहों की वजह से रहता तो है, लेकिन ऐसे लोग निरंतर उन्नति भी करते हैं और धन के मामले में भी अच्छे रहते हैं। और इस तरह से लंबी अंगूठे के पीछे तक अगर लाइन चली जाए तो ऐसा व्यक्ति परिवार के प्रति समर्पण की भावना रखता है जो आपके अंदर है। बहुत ज़्यादा केयर करने वाला व्यक्तित्व ऐसे लोगों का होता है। एक रेखा आपकी हथेली से इस तरह से आपकी जीवन रेखा जारी है, निकल करके चंद्रमा की तरफ आ रही है जीवन की रेखा से। इसका मतलब होता है व्यक्ति को अपने जीवन काल में निश्चित ही विदेश का लाभ जरूर मिलेगा, एक सुंदर यात्रा का लाभ मिलेगा। करियर के और व्यवसाय के मामले में ये रेखा बताती है, क्योंकि ये चंद्रमा से जो है मिलन कर रही है। ऐसे लोग शिक्षा के क्षेत्र में यदि काम कर रहे हो तो विदेश यात्रा अवश्य करने वाले हैं। साथ में शिपिंग है, एक्सपोर्ट है, इंपोर्ट है और फूड बिजनेस है। ऐसे कार्यों में हाथ आजमाएं तो सफलता ज़्यादा मिल सकती है। इस बात का द्योतक यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है। अब एक सुंदर सा चीज देखिएगा, यहाँ पे क्लियर जो है एक मछली का चिन्ह बनता हुआ दिखाई दे रहा है। बहुत सुंदर है, बहुत क्लियर बन रहा है। और ये जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र को, इस स्थान को हम केतु का स्थान कहते हैं। और केतु बड़ा महत्वपूर्ण होता है ज्योतिष शास्त्र में। केतु पे मछली का बनना व्यक्ति को क्रिएटिव बनाता है और दूसरा ये धर्म का क्षेत्र भी है। निश्चित रूप से व्यक्ति की जो प्रवृत्ति होती है वो धार्मिक प्रवृत्ति हो जाती है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे अध्यात्म के क्षेत्र में विकास होना संभव हो जाता है। दूसरी बात, ऐसे लोगों को निश्चित रूप से पैतृक संपत्ति का भी लाभ प्राप्त होता है। ये जहां देख रहा है वो भाग्य स्थान है, शनि है, और शनि की तरफ जब निश्चित रूप से मछली देखती है तो ये धन में वृद्धि करती है। जैसे ये स्पष्ट और सुंदर हो जाएगी, भाग्य स्थान भाग्य रेखा से सुशोभित हो जाएगा, निश्चित रूप से जो है धन में वृद्धि होगी, इस बात की ये गारंटी दे रही है। एक रेखा मणिबंध से निकलकर यूं चली जा रही है और बहुत कम हथेलियों में ये रेखा होती है। ये सिर्फ और सिर्फ जो है विदेश यात्रा को दर्शाती है कि व्यक्ति अपने जीवन काल में एक भव्य विदेश यात्रा करेगा, बस यही दर्शाती है ये रेखा।
अगर आप यहाँ पे देखते हैं, एक रेखा जो है यहाँ से आपकी निकल करके बुद्ध की ओर जाती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन अभी परिपक्व अवस्था में नहीं गई है। इसका मतलब है व्यापारिक गुणों में ये रेखा वृद्धि करती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है, लेकिन व्यापार में अभी वृद्धि नहीं कर रही है। आने वाले समय में निश्चित रूप से ये व्यापार में आपकी वृद्धि करेगी, इस बात को इंगित करती हुई ये दिखाई दे रही है। यहाँ पे एक त्रिकोण भी बन रहा है, इसका मतलब है पैंसठ से सत्तर वर्ष के बीच में आपको अचल संपत्ति का बहुत बड़ा लाभ मिलने वाला है। आप अगर देखोगे, आपकी हथेली में भाग्य की रेखा चंद्रमा से निकलकर सीधा जारी है, लेकिन एकाएक जो है हृदय रेखा पे मिलकर आगे नहीं बढ़ रही है। जब जीवन की रेखा चंद्रमा से जाती है तो ये रेखा बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करवाती है, तब जाके कहीं बयालीस से लेके पैंतालीसवें वर्ष के बीच में चैन मिलता है और पैंतालीसवें वर्ष के आसपास व्यक्ति का भाग्योदय हो जाता है। लेकिन जब भाग्योदय होता है तो ऐसे व्यक्तियों को प्रत्येक दिन अर्निंग मिलती है, अच्छा खासा पैसा कमाते हैं और ऐसे व्यक्ति अपने जीवन काल में इस धन और करियर की रेखा के बदौलत निश्चित रूप से वाहन का सुख, मकान का सुख और व्यापार का सुख पाते हैं। लेकिन ये ची, एक चीज और इंडिकेट करती है कि जैसे ही ये हृदय रेखा पे मिल रही है लेकिन आगे नहीं बढ़ रही है, इसका मतलब है आप अपने जीवन काल में एक बार निश्चित ही भावनाओं के वशीभूत होकर गलत निर्णय लेंगे और उस एक गलत निर्णय के कारण अपने समस्त विकास को अवरुद्ध कर लेंगे। तो थोड़ा सोच समझ करके निर्णय लें, क्योंकि आपकी हृदय रेखा, सॉरी, जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा के बीच का गैप ये भी बता रहा है कि आप त्वरित निर्णय लेने वाले व्यक्ति हैं और कई बार जो है बिना सोचे समझे निर्णय लेंगे, जिसके लिए आपको पछताना पड़ेगा। एक चीज यहाँ पे और देखिएगा, आप अगर अपनी हथेली को देखते हैं तो आपकी हथेली में, अब इस चीज को थोड़ा सा देखने की कोशिश करते हैं, आपकी हथेली में इस तरह से सूर्य रेखा है, बहुत अच्छी है और यहाँ पे बहुत जो है धूमिल अवस्था में एक त्रिकोण बनता हुआ दिखाई दे रहा है जो बहुत धूमिल है और सूर्य पर्वत पर त्रिकोण का निशान होना व्यक्ति को बुद्धिमान बनाता है। ये जब पावरफुल अवस्था में आएगा और ये पावरफुल अवस्था में या तो इकतालीसवें वर्ष से आना शुरू होगा या पैंतालीसवें वर्ष से शुरू हो जाएगा, ये अपना फल देगा। और ऐसे जातक कला के बहुत बड़े पारखी होते हैं और सिद्धहस्त होते हैं। ये विद्या आपके अंदर आने वाली है। और सूर्य पर्वत पर इस निशान का होना व्यक्ति के धनी होने की भी निशानी है। संभव है, असंभव नहीं है, ऐसा व्यक्ति करोड़पतियों की सूची में स्थान बनाए। अगर ऐसा व्यक्ति पैतृक रूप से निर्धन हो या आर्थिक संपन्न ना भी हो तो भी अपनी प्रतिभा के बल पर अधिक धन और प्रसिद्धि ऐसे लोग कमाते हैं। बहुत अच्छा साइन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एक चीज और दिखाई दे रही है यहाँ पे, उसको भी बड़े अच्छे ढंग से देखिएगा। फिर जो है मेन मेन चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं देखना। वैसे तो बहुत सारे चीज़ें बन रही हैं पर उसका पूरा फल नहीं मिल पा रहा है। यहाँ पे आप देखोगे आपकी जो है इस तरह से जीवन की रेखा है, इस तरह से मस्तिष्क की रेखा है, इस तरह से और इस तरह से एक एम की आकृति बन रही है, लेकिन अधूरी बन रही है। इसका फल पैंतीसवें वर्ष से पाना शुरू हो जाता है। जब ये छोटी छोटी रेखाओं का प्रभाव खत्म हो जाएगा, जिसे हम नेगेटिव ऊर्जा कहते हैं, जो वर्तमान समय में आपकी पूरी डेवलपमेंट को, आपकी पूरी प्रगति को रोके हुई दिखाई दे रही है। हथेली में पैसा आ जाता है लेकिन टिकता नहीं है। जीवन में संघर्ष की स्थिति अचानक बढ़ गई है, मानसिक तनाव अचानक बढ़ गया है और आर्थिक रूप से और करियर के रूप में थोड़ा अड़चनों का आपको सामना करना पड़ रहा है। इस चीज़ को ये छोटी छोटी रेखाएँ दर्शाती हैं, लेकिन जब इनका प्रभाव खत्म होगा तो ये जो एम की आकृति बन रही है, निश्चित रूप से जो है तब से ये अपना फल देना शुरू करेंगे और इसका जो प्रभाव पड़ेगा इकतालीसवें वर्ष से आपके जीवन में पड़ेगा। इकतालीस से लेके पचपन साल के बीच आप खूब धन कमाएँगे। इस रेखा का मतलब ये भी होता है कि अगर ग्रह अनुकूल हैं तो जीवन में धन का आगमन विवाह के बाद बड़ी तेजी से होता है। अब हम चलते हैं ग्रहों की ओर। थोड़ा थोड़ा हम ग्रहों की स्थिति देखते हैं, फिर आपको उपाय वीडियो के साथ भेजने की कोशिश करता हूँ।
यहाँ पे देखिएगा आपका जो शुक्र का पर्वत है, ये उठा हुआ तो दिखाई दे रहा है, सुंदर दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पे बहुत सारी रेखाएँ दिखाई दे रही है और ये ज़्यादा उठा हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये थोड़ा आपको मानसिक परेशानी देता हुआ दिखाई दे रहा है। बहुत ज़्यादा सोच भी रहे हैं, किसी चीज़ के बारे में चिंता भी कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम, कठिनाइयों के बाद भी अभाव की स्थिति बनी हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पे निम्न मंगल को देखें तो मंगल रेखा को बराबर ये काटते हुई दिखाई दे रही है, जो कन्फ्यूज़न की स्थिति बनाती हुई दिख रही है, दुविधा की स्थिति बनाई हुई दिख रही है और कहीं ना कहीं डिसीज़न लेने की क्षमता में भी असर डालती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। दूसरा, अगर हम आपके बृहस्पति ग्रह की ओर चलते हैं तो आपका बृहस्पति का ग्रह, धन का ग्रह हल्के रूप से जो है शनि की तरफ़ झुका हुआ दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं आंशिक रूप से ही सही, लेकिन पारिवारिक समस्याओं का सामना भी आपको अपने जीवन काल में करना ही पड़ेगा। आपकी हथेली में धन का ग्रह बृहस्पति जी साधारण भाव में बैठे हुए हैं और इस अवस्था में ये आपके अंदर थोड़ी सी साधारणता देते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देते हुए यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं। हाँ, हंसमुख स्वभाव रहने वाला है और देखा जाए तो दयालु और परोपकार की भावना रहने वाली है। आर्थिक पक्ष वर्तमान समय में मध्यम स्थिति में देते हुए दिख रहे हैं, लेकिन यश की प्राप्ति के लिए मन में सदा झुकाव बना रहेगा। स्वतंत्रता और नेतृत्व की चाह रखने वाले व्यक्तियों में से एक आप होंगे। शिक्षा के क्षेत्र में, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में, कानून के क्षेत्र में, मैनेजमेंट के क्षेत्र में और वाणिज्य और बैंकिंग के क्षेत्र में यदि काम कर रहे होंगे तो मध्यम स्थिति यहाँ पे रहने वाली है। अगर हम आपकी जो है भाग्य स्थान को देखते हैं तो आपका भाग्य स्थान करियर के मामले में और कहीं ना कहीं जो है जीवन के मामले में बेवजह की चिंताएँ देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। सूर्य में बहुत अच्छे साइन तो हैं जो मैंने बताए, लेकिन सूर्य का पर्वत उतना अनुकूल नहीं है, जिसके कारण कहीं ना कहीं कर्जे की स्थिति बन सकती है। थोड़ा सा सावधान रहें, कर्जे की स्थिति न बनने दें। जितना आप मेहनत कर रहे हैं, जितना परिश्रम कर रहे हैं, उस हिसाब से आपको न तो क्रेडिट मिल सकता है, न श्रेय मिल सकता है। चाहे नौकरी करो, चाहे व्यवसाय करो, जो फैलाव चाहिए वो फैलाव मिलता हुआ यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है। थोड़ा सूर्य का उपाय जरूर कर लीजिएगा।
आपका बुध का माउंट देखें तो बुध का माउंट अच्छी स्थिति में यहाँ पे दिखाई दे रहा है। सभी ग्रह अगर अनुकूल स्थिति में आ जाते हैं तो जिस काम में हाथ डालेंगे उसमें निश्चित रूप से पूरी सफलता अर्जित करेंगे। ये बुध इतना सुंदर उभरा हुआ है कि आप हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाले व्यक्ति हैं। योजना बनाकर चलना आपका विशेष गुण यहाँ पे दिखाई दे रहा है। कोशिश करते हैं जो भी कार्य प्रारंभ करें उसे पूरा अवश्य किया जाए। आपकी हथेली में बुध का पर्वत वास्तव रूप से सही रूप में विकसित अवस्था में दिखाई पड़ रहा है। आप मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में माहिर हैं। सामने वाले व्यक्ति को किस तरह से प्रभावित करना है ये आप अच्छी तरह से जानते हैं। और आने वाले समय में अगर व्यापार की तरफ आप आ जाएं तो उसमें अच्छी खासी सफलता आपको प्राप्त होगी। इस बात का ये द्योतक यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ऊपरी मंगल देखें तो आपका ऊपरी मंगल बहुत अच्छा है, पराक्रम की ताकत दे रहा है और एनर्जेटिक स्वभाव देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। चंद्रमा आपका देखें तो चंद्रमा आपका अच्छा है। आने वाले समय में क्रिएटिविटी बढ़ेगी, आने वाले समय में क्रिएटिव रहेंगे और मन आपका मजबूत रहेगा और देखा जाए तो सकारात्मक सोच बनी रहेगी। इस बात की और ये संकेत देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आपकी अगर मणिबंध देखें तो निश्चित रूप से दो रेखाएं बनती हुई साफ सुथरी दिखाई दे रही हैं, जो अभी अभी परिपक्व होती हुई दिख रही हैं। जब ये पूरी तरह से परिपक्व हो जाएगा और मणिबंध आपका बहुत अच्छा रहेगा तो जीवन में अपने ही बलबूते आप अपने शिखर तक पहुंच जाएंगे। इस बात की और ये आपको गारंटी दे रही है। देखिएगा, मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है, साथ में उपाय लिख करके भेज रहा हूं, करने की जरूर कोशिश करें। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।